रोमन रेंस पे हमला करके Jey Uso लेंगे अपने भाई जिमी की बेइज्जती का बदला। क्या इस बड़े धोखे के बाद टूट जाएगी ब्लड लाइन? जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, बीते स्मैकडाउन के एपिसोड में ट्राइबल चीफ ने अपना रिटर्न करके सोलो सिकोआ के लिए तारीफों के फूल बांधे, तो वहीं उसोस की जम के बेइज्जती भी कर डाली। रोमन के मुताबिक अब जिमी और जय ब्लड लाइन के लिए बड़ी प्रॉब्लम बन चुके हैं, जो किसी काम के नहीं रहे। इतना ही नहीं, ट्राइबल चीफ ने जिमी ऊसो को धक्का देकर सबके सामने उन्हें बेइज्जत किया। जवाब में जिमी भी रोमन पे हमला करने जा रहे थे, लेकिन अचानक जय ने बीच में आकर मामला शांत किया, वरना ब्लड लाइन का अंत हो ही चुका था। जय ने रोमन से केविन ओवेंस और सैमी ज़ैन के खिलाफ एक और टैग टीम टाइटल मैच दिलवाने की डिमांड की, पर सबको हैरान करते हुए ट्राइबल चीफ ने खुद को टैग टीम टाइटल मैच में डाल लिया और नाइट ऑफ चैंपियंस के लिए अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप का यह बहुत बड़ा मैच अनाउंस कर दिया गया। रोमन के इस फैसले से उसोस काफी नाराज और शर्मसार दिखाई दिए, क्योंकि पूरे सेगमेंट के दौरान बार-बार लगातार ट्राइबल चीफ ने उन्हें बेइज्जत किया। अब ज़ेरो न्यूज की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसके मुताबिक WWE समर स्लैम 2023 के लिए Roman Reigns and Solo Sikoa versus the Usos का मैच प्लान कर रही है। ऐसे में यह तो पक्का है कि नाइट ऑफ चैंपियंस में उसोस कुछ ऐसा करेंगे जिस वजह से सोलो सिकोआ और रोमन रेंस की टीम केविन ओवेंस और सैमी ज़ैन के खिलाफ undisputed tag team championship match हार जाएगी। पॉसिबिलिटी है कि इस मैच के दौरान जिमी और Jey Uso Roman Reigns पर हमला करेंगे, जिसका फायदा उठाकर सैमी या केविन में से कोई एक सोलो सिकोआ को पिन कर डालेगा और ट्राइबल चीफ की टीम हार जाएगी। अगर ऐसा हुआ तो नाइट ऑफ चैंपियंस में उसोस की वजह से मिली शर्मनाक हार के बाद रोमन का गुस्सा सातवें आसमान पे होगा, क्योंकि इस बार वो फैंस और अपने परिवार से किए गए अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियन बनने के वादे को पूरा नहीं कर पाएंगे। जिसके बाद ट्राइबल चीफ अपनी शर्मनाक हार का सारा गुस्सा जिमी और Jey Uso पे निकालेंगे। पहले भी कई बार रोमन ने जय की बेइज्जती की, लेकिन अब तक उन्होंने पलटकर ट्राइबल चीफ को कोई जवाब नहीं दिया। पर अब उनके भाई के साथ भी वही हो रहा है जो वो लंबे समय से सहते आ रहे थे। इसलिए Jey Uso रोमन के खिलाफ बहुत जल्द बगावत करने वाले हैं। मतलब साफ है कि नाइट ऑफ चैंपियंस में the Usos street champion और ट्राइबल चीफ की हार का कारण बन सकते हैं। लेकिन क्या आपके हिसाब से जिमी और Jey Uso Roman Reigns को धोखा देंगे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। Believe in God and thanks for watching.